Hello guys, welcome to my channel letscrackjudiciary. So guys, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऑर्डर 23 की। ऑर्डर 23 डील करता है withdrawal and adjustment of suit से। देखिए, आपने कोई सूट इंस्टीट्यूट किया, उसके बाद आपको मिड में या शुरू में ही लगता है कि सूट जो है वो वापस लेना चाहिए या उसका कोई क्लेम है उसे छोड़ना चाहिए और नया सूट डालना चाहिए। दोनों ही सिचुएशन में क्या होता है कि आप कोर्ट के पास जाते हैं, उनकी लीव लेते हैं, ठीक है, और उसके बाद नया सूट डालते हैं permission of, with permission of court. तो यही सब चीज़ों से डील करता है। मेनली रूल वन ही सारी बातें बता देगा आपको, लेकिन प्रीलिम के पॉइंट ऑफ व्यू से हर रूल काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो इसके साथ कोई सेक्शन नहीं है, तो ऑर्डर 23 ही है जिसमें सारे रूल आ जाएँगे। तो रूल वन बात करता है विड्रॉल ऑफ सूट और abandonment of part of claim, यानी कि रूल वन कह, सब रूल कहता है कि प्लेंटिफ ने मान लो आ, सूट इंस्टीट्यूट किया, उसके बाद प्लेंटिफ को लगता है कि या तो कोई सिंपल सूट में डिफेंडेंट या कई सारे सबके खिलाफ जो डिफेंडेंट है, कोई जो सूट है वो छोड़ना चाहिए, अबेंडन करना चाहिए, या कोई क्लेम जो है उसका कोई पार्ट आपको छोड़ना चाहिए। दोनों ही सिचुएशन में क्या होगा, आप प्लेंटिफ जो है ऐसा कर सकता है, ठीक है। और प्रोवाइजो फिर कहता है कि जो ऑर्डर 32 है उसमें रूल है जो 1 से 14, उसको बात करता है कि अगर मान लो प्लेंटिफ माइनर है या 32 वाला कॉन्सेप्ट है ऑर्डर, ये मैं आपको आगे बताऊंगी, ऑर्डर 32 हमने नहीं लिया है। दोनों ही चीज़ में क्या होगा, आपको कोर्ट की लीव लेनी होगी। किस लिए? अबेंडन करने के लिए, क्या सूट या फिर कोई क्लेम का पार्ट, ठीक है। तो ऑर्डर 32 और माइनर वाले कॉन्सेप्ट में दोनों ही केसेस में आपको कोर्ट की लीव जो है वो लेनी होगी। और प्रोवाइजो के आगे ही सब रूल 2 कर लेना। सब रूल 2 है ना जो, वो एक्सटेंड करता है इसको, प्रोवाइजो को। क्या कह रहा है देखो कि जो एप्लीकेशन है लीव की, जो हमने ऊपर बात की, उसके अंदर जो नेक्स्ट फ्रेंड है, क्योंकि माइनर में तो माइनर तो सूट इंस्टीट्यूट करेगा नहीं, नेक्स्ट फ्रेंड करेगा, तो उसका एफिडेविट आपको लेना होगा और फिर आपको एफिडेविट में लिखना होगा कि जो ये हम सूट वापस ले रहे हैं ये जो है माइनर के बेनिफिट के लिए है, ठीक है। थर्ड में अब बात करता है कोर्ट जहाँ पे सेटिस्फाई हो जाता है कि मतलब किससे, प्लेंटिफ से। प्लेंटिफ जब कहता है कि सूट जो है किसी फॉर्मल डिफेक्ट से है और अगर ये सूट चलता रहा तो ये फेल हो जाएगा, या फिर बी कुछ ऐसे ग्राउंड्स हैं जिसमें प्लेंटिफ को अलाउ करता है कि आ, जो ग्राउंड्स ग्राउंड्स अलाउ करते हैं जो कि फ्रेश सूट जो है वो कर सके। दोनों ही सिचुएशन में कोर्ट की परमिशन लेके आप वापस जो है उस सूट को ले सकते हैं और कोर्ट की ही परमिशन से आप फ्रेश इंस्टीट्यूट कर सकते हैं सूट को, ठीक है। तो बेसिकली अगर हम समझें तो फर्स्ट में जो सब रूल वन है उसमें बात करता है छोड़ने की सूट को या फिर उसका कोई क्लेम, और थर्ड में बात करता है वापस लेकर फिर से सूट इंस्टीट्यूट करने की, ठीक है। दोनों ही सेम चीज़ें हैं, लेकिन अगर डिफ्रेंशिएट फर्स्ट थर्ड में करें तो आपको पता होना चाहिए अबेंडनमेंट रूल वन में है और जो सूट को आप दोबारा इंस्टीट्यूट करना चाहते हैं वो चीज़ थर्ड में है, ठीक है। और ये दो रीज़न लिख दिए कि फॉर्मल डिफेक्ट और या फिर ग्राउंड्स ऐसे हैं कि उसे जो है फ्रेश सूट जो है वो करना होगा, दोनों ही सिचुएशन में। फोर्थ में अब क्या बात करता है कि जहां परमिशन ही नहीं ली, यानी कि प्लेंटिफ ने सब रूल वन में छोड़ दिया सूट को, अबेंडन कर दिया, लेकिन कब, बिना परमिशन के। थर्ड में विड्रॉ भी कर लिया, वापस ले लिया, कब, बिना परमिशन के। दोनों ही सिचुएशन में फिर आप कोस्ट के लाइबिलिटी बनेगी, प्लस आप फ्रेश सूट जो है इंस्टीट्यूट नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फोर्थ। उसके बाद है फिफ्थ। फिफ्थ में कहता है कि मान लो कई सारे प्लेंटिफ हैं, उन्होंने सूट इंस्टीट्यूट किया हुआ है, ठीक है, और अब आपको जो एक प्लेंटिफ चाहता है ये अबेंडन या फिर विड्रॉ करना, तो दूसरी प्लेंटिफ की कंसेंट वहाँ पे ज़रूरी हो जाएगी, ठीक है। तो हमारा रूल वन जो है सब पांच सब रूल से डील करता है, बेसिकली सारा कॉन्सेप्ट बता दिया इसमें। आगे जो है वन ए, इस पे वेरी इंपॉर्टेंट लिखना, पीटी प्रीलिम लिख लेना। Transposition of defendants as plaintiffs में भी परमिटेड, कब आप डिफेंडेंट को प्लेंटिफ बना सकते हैं, ठीक है। ट्रांसपोजिशन के ऊपर लिख लेना, डिफेंडेंट को प्लेंटिफ बनाना। तो किस सिचुएशन में कोर्ट आपको परमिशन दे देगा कि डिफेंडेंट भी प्लेंटिफ बन सकता है, तो वन ए में और ऑर्डर ट्वेंटी थ्री, जब एक सूट को विड्रॉ या अबेंडन करता है प्लेंटिफ रूल वन में और डिफेंडेंट अप्लाई करता है कि मुझे प्लेंटिफ बनना है एज अ रिप्रेजेंटेटिव सूट, ठीक है, ऑर्डर वन रूल टेन जो बात करता है उसमें, तो कोर्ट उस एप्लीकेशन को कंसीडर करते हुए ये देखेगी कि सच में जो एप्लीकेंट कौन है, डिफेंडेंट, उसका कोई ऐसा क्वेश्चन, उसका कोई ऐसा इशू है जो बाकी जो बच गए डिफेंडेंट्स उनके खिलाफ बनता है या नहीं, फिर वहाँ कौन डिसाइड करेगा? कोर्ट। ठीक है, यानी कि प्लेंटिफ ने सूट इंस्टीट्यूट किया डिफेंडेंट्स के खिलाफ, कई सारे डिफेंडेंट थे। ठीक है, अब वहाँ से एक डिफेंडेंट को लगता है कि नहीं, मुझे प्लेंटिफ होना चाहिए और मेरा जो एक ऐसा इशू है, एक ऐसा सब्सटेंशियल क्वेश्चन है, अ, सूट में ज़रूरी कि जो दूसरे डिफेंडेंट्स के खिलाफ, और ये कब होगा? जब एक प्लेंटिफ सूट या तो विड्रॉ करता है या अबेंडन। सिचुएशन ध्यान रख लेना, ठीक है, ऐसे ही नहीं कि वो चला जाएगा उस साइड। कब जाएगा? जब सूट विड्रॉ या अबेंडन होगा, किसके द्वारा? प्लेंटिफ के द्वारा, रूल वन में ध्यान रखना, विड्रॉ में नहीं, ऊपर जो है सॉरी विड्रॉ अबेंडन रूल वन में, रूल थ्री में नहीं, रूल वन में, ये भी ध्यान रखना। ओके, हरियाणा के एटीन में भी आया हुआ है ये और काफ़ी स्टेट में है ये, तो इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। रूल टू कहता है limitation law not affected by first suit. ठीक है, ये देखो मैंने एक चार्ट से बताया है, लिमिटेशन पीरियड चालू हो गया। ठीक है, सूट इंस्टीट्यूट ही सपोज कीजिए यहाँ पे हुआ, अब स्टार्ट हो गया है, यहाँ पे आपको लगा कि नहीं मुझे तो नया सूट डालना है और इसको अबेंडन या, अ, विड्रॉ करवाना है। अब वो लिमिटेशन यहीं से चालू माना जाएगा, ना कि यहाँ से, यहाँ से नहीं माना जाएगा, वो यहीं से होगा। अगर इतना है तो आप इतने पीरियड में कहीं पे भी कर सकते हैं, ये बात करता है रूल टू। ठीक है, रूल थ्री है, ये भी इंपॉर्टेंट है, कॉम्प्रोमाइज ऑफ सूट। सूट का कॉम्प्रोमाइज करना, यानी कि दोनों पार्टी, अ, किसी मुद्दे पे, किसी डिसीजन पे पहुँच जाती हैं, कॉम्प्रोमाइज कर लेती हैं। तो देखो क्या होता है, जहाँ पे ये प्रूव हो जाता है कि कोई लॉफुल एग्रीमेंट हुआ है पार्टीज के बीच में, ठीक है, अ, सूट जो एडजस्ट कर लिया गया है, लॉफुल एग्रीमेंट में तो, अ, रिटर्न होगा, पूरा एग्रीमेंट बनता है तो साइन होगा, इसीलिए यहाँ राइटिंग एंड साइन नहीं लिखा, लेकिन या फिर कॉम्प्रोमाइज, ठीक है, पहले वर्ड यूज किया है लॉफुल एग्रीमेंट, उसमें इनहेरेंट चीज़ है कि राइटिंग साइन होगा। यहाँ पे है कॉम्प्रोमाइज, यहाँ पे इसीलिए लिख दिया writing and signed by parties, क्योंकि ये लीगली नहीं है, लॉफुल एग्रीमेंट नहीं है, ये लॉफुल एग्रीमेंट लिख दिया और कॉम्प्रोमाइज, या सिंपल एक पेपर पे कोई कॉम्प्रोमाइज है लेकिन राइटिंग और साइंड है, इसलिए दोनों चीज़ों में ही जो है कोर्ट जो है उस चीज़ को रिकॉर्ड कर लेगा और उसके हिसाब से एक डिक्री पास कर देगा कि यहाँ पे जो पार्टीज के बीच में कॉम्प्रोमाइज हो चुका है और डिक्री दी जा सकती है। और जो सब्जेक्ट मैटर है वो भी डिफरेंट हो सकता है, यानी कि जो कॉम्प्रोमाइज वाला मैटर है वो सूट वाले मैटर से अलग भी हो सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है सेम हो। प्रीलिम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, ठीक है। उसके बाद है प्रोवाइडेड। प्रोवाइडेड देखो क्या कह रहा है, अगर मान लो एडजस्टमेंट और सेटिस्फेक्शन एक पार्टी कह रही है कि हुआ है, दूसरी पार्टी कह रही है नहीं भाई नहीं हुआ, तो कोर्ट वो क्वेश्चन भी डिसाइड करेगी कि भाई इन्होंने क्या ऐसा लॉफुल एग्रीमेंट बनाया था या फिर कोई ऐसा कॉम्प्रोमाइज़ किया था जो राइटिंग और साइन किया, तो वो क्वेश्चन कौन डिसाइड करेगा? कोर्ट करेगा, ठीक है। लेकिन इस प्रोसेस के दौरान एडजर्नमेंट नहीं की जा सकती। क्यों नहीं की जा सकती? क्योंकि फिर ऐसे तो टाइम, कोर्ट का जो टाइम है वो कर्टेल होगा, वो ख़राब होगा, वो वेस्ट होगा। तो इसीलिए ये चीज़ प्रोवाइजो में इन्होंने डाल दी है, क्योंकि ये बाद में 1976 में ऐड हुआ था, तो to save precious time of court. Okay, उसके बाद एक्सप्लेनेशन है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्या, क्या कह रहा है देखो, एग्रीमेंट और कॉम्प्रोमाइज अगर वॉइड या वॉइडेबल है अकॉर्डिंग टू कंट्रैक्ट एक्ट, उसी में आता है ना, एग्रीमेंट अगर वॉइड या वॉइडेबल है तो फिर उसको लॉफुल इस रूल में नहीं माना जाएगा। किस रूल में? सब रूल 3 में, ऑर्डर 23 के सब रूल थ्री, अ, सॉरी, रूल 3 में नहीं माना जाएगा अगर एग्रीमेंट कॉम्प्रोमाइज वॉइड या वॉइडेबल है अकॉर्डिंग टू एज या फिर as per Indian contract act 1872, ठीक है। रूल 3 ये कहता है बार टू सूट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है prelim point of view, very important, mark कर लेना। क्या कह रहा है देखो, यहाँ पे ऊपर तो लिखा रूल 3 में कि लॉफुल नहीं माना जाएगा, ठीक है भैया मान लिया। अब क्या कह रहा है कि मान लो कोई कॉम्प्रोमाइज लॉफुल नहीं था, यानी कि अनलॉफुल था, तो कोई सूट आप दायर नहीं कर सकते उसे सेट असाइड करने के लिए। No suit shall lie to set aside decree, ठीक है। एक डिक्री को आप सूट, अ, मतलब उस पे सूट असाइड नहीं करवा सकते हो इस डिक्री के खिलाफ, इस ग्राउंड पे कि भैया कॉम्प्रोमाइज जो था वो लॉफुल नहीं था, ठीक है। दोनों को ध्यान रखना, एक्सप्लेनेशन थर्ड की और थ्री ए क्या कह रही हैं दोनों, ठीक है। उसमें क्या कह रही है कि भाई वॉइड वॉइडेबल अगर एग्रीमेंट या कॉम्प्रोमाइज था तो वो लॉफुल नहीं माना जाएगा अगर void voidable as per Indian contract है। एक्सप्लेनेशन हो गया। थ्री ए में बात कर रहा है, ध्यान रखना, केवल कॉम्प्रोमाइज की। एग्रीमेंट वहां पे लिखा है, यहाँ पे केवल कॉम्प्रोमाइज लिखा है कि अगर वो लॉफुल नहीं है तो आप सूट नहीं डाल सकते उस डिक्री को सेट असाइड करने के लिए। ओके, रूल थ्री बी में कहता है नो एग्रीमेंट और compromise to be entered in a representative suit without leave of court, यानी कि आप बिना कोर्ट की परमिशन के एग्रीमेंट या कॉम्प्रोमाइज जो रिप्रेजेंटेटिव सूट के बीच में है वो नहीं कर सकते। अ, कोर्ट की लीव से आप कर सकते हो, ठीक है। ऑर्डर 1 रूल 8 है, सेक्शन 9 ये आगे लिखा हुआ है। क्या कह रहा है देखो, रिप्रेजेंटेटिव सूट में लीव ऑफ कोर्ट जो है नेसेसरी हो जाएगी इन केस ऑफ एग्रीमेंट और कॉम्प्रोमाइज, अदरवाइज प्रोसीडिंग क्या होंगी, वॉइड। ये बात लिखी है, नेगेटिव में लिख दिया मैंने इसको, पॉजिटिव में यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है।
और सेकंड में फिर क्या कह रहा है, सेकंड में जो ये ऊपर लिखा है कि लिव वगैरह के लिए, तो कोर्ट जो है नोटिस देता है, ठीक है, अपीयर होने के लिए। किनको, रिप्रेजेंटेटिव सूट है तो ऑब्वियसली काफ़ी सारी पर्सन है वहाँ पे, तो सभी को क्या देगा, नोटिस देगा। एक्सप्लेनेशन फिर कहती है रिप्रेजेंटेटिव सूट माने ए में है सेक्शन 91, 92, ऑर्डर 1 रूल 8 इंपॉर्टेंट है। इस तरह के अब आगे प्रीलिम में भी आ सकते हैं, मान लो तीन दे दिए और एक अलग दे दिया, तो ये ध्यान रखना 91, 92 में है वो भी रिप्रेजेंटेटिव सूट, ऑर्डर 1 रूल 8 अभी आपको बताया वो भी रिप्रेजेंटेटिव सूट होगा। मैनेजर है अनडिवाइडेड हिंदू फैमिली का वो भी, या फिर कोई ऐसा सूट है जो बाइंड करता है किसी पर्सन को जो सूट की पार्टीज में उसका नाम नहीं था उसे भी। रूल 4 कहता है proceeding in execution of decrees not affected, यानी कि एग्जीक्यूशन जो है उस पर अप्लाई नहीं होती हैं ये वाली प्रोसीडिंग जो ऊपर पढ़ के आए हैं, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ऑर्डर, छोटा सा ऑर्डर है, तो I hope आपको समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.